सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे mpot b6 syrup के बारे में। mpot b6 brand name है। इसका जेनरिक नेम या composition potassium magnesium citrate and vitamin B six है। इसके प्रत्येक पाँच एम एल में पोटेशियम मैग्नीशियम साइट्रेट नौ सौ अठहत्तर एम जी तथा pyridoxine hydrochloride vitamin B six चौदह एम जी पाया जाता है। इस सिरप को Celsius health care private limited द्वारा बनाया जाता है, जो 200 सौ एम एल के क्वांटिटी में प्लास्टिक बोतल के रूप में एक सौ तिहत्तर रुपया के कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे mpot b6 syrup का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, इस सिरप का उपयोग कितनी मात्रा में तथा कितने दिन तक किया जाता है, mpot b6 syrup का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, mpot b6 syrup का उपयोग किडनी से संबंधित बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, पेशाब के संक्रमण को ठीक करने के लिए किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को कम मात्रा में बार-बार पेशाब आता है, पेशाब करते समय काफ़ी दर्द और जलन होता है, प्रोस्टेट के बढ़ जाने से या ब्लैडर में स्टोन के वजह से कभी-कभी पेशाब भी रुक जाता है, तब डॉक्टर द्वारा mpot b6 syrup का उपयोग करवाया जाता है। जब किसी व्यक्ति को किसी प्रकार का क्रोनिक डिजीज हो जाता है, क्रोनिक डिजीज का मतलब पुराना बीमारी होता है, तब डॉक्टर उसे लंबे समय तक दवा लेने का सलाह देते हैं। लंबे समय तक दवा लेने से उसमें कुछ ऐसा दवा रहता है जिसको उपयोग करने से किडनी में पत्थर बनने का चांसेस बढ़ जाता है, पत्थर होने का संभावना रहता है। ऐसा पत्थर ना हो, पेशेंट के साथ ऐसा परेशानी ना हो, इसके लिए डॉक्टर पहले ही mpot b6 syrup को प्रिस्क्राइब कर देते हैं। जब किसी व्यक्ति को किडनी में पत्थर हो जाता है तब भी mpot b6 syrup का उपयोग करवाया जाता है, क्योंकि इसमें जो पोटेशियम मैग्नीशियम साइट्रेट है यह किडनी के किडनी में बने पत्थर को तोड़ता है, जिससे पत्थर छोटा-छोटा टुकड़ा होकर पेशाब के माध्यम से बाहर आ जाता है। यह सिरप यूरिन के पीएच लेवल को बढ़ाकर कम करता है। यह सिरप पेशाब में पाया जाने वाला क्रिस्टल को जमने से रोकता है। क्रिस्टल का मतलब पेशाब में पाया जाने वाला केमिकल है। हमारे मूत्र में कई प्रकार के केमिकल पाया जाता है। यह केमिकल जब किसी कारण से अधिक बनने लगता है, एक जगह होकर जमने लगता है, क्रिस्टल एक जगह होकर जमकर पत्थर बन जाता है, तब पेशेंट के किडनी में दर्द करता है तथा किडनी से संबंधित तथा यूरिन इन्फेक्शन से संबंधित कई प्रकार के परेशानियां होता है। इस क्रिस्टल को जमने से रोकने के लिए भी अन्य उपयोगी दवा के साथ mpot b6 syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है।
Mpot B six syrup sugar free है, इसलिए इस सिरप को शुगर के पेशेंट को, डायबिटीज़ के पेशेंट को भी पिलाया जा सकता है। अब जानेंगे mpot b6 के doses के बारे में, इस सिरप का उपयोग कैसे करना चाहिए। तो दोस्तों, एक वयस्क व्यक्ति को 10 से 15 एम एल एक गिलास पानी में मिलाकर सुबह शाम दिया जा सकता है तथा बच्चे को 5 से 10 एम एल एक गिलास पानी में मिलाकर या आधा गिलास पानी में मिलाकर सुबह शाम दिया जाता है। अगर बच्चा काफ़ी छोटा हो तो उसका डोज और कम करके दिया जाता है, वो डॉक्टर पर निर्भर करेगा। अब जानेंगे mpot b6 syrup के side effects के बारे में, इस सिरप का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। तो mpot b6 syrup का उपयोग करने के बाद उल्टी हो सकता है, दस्त लग सकता है तथा पेट में दर्द कर सकता है। ये इनके कुछ साधारण side effects है। बताए गए दुष्प्रभाव तथा अन्य किसी प्रकार के दुष्प्रभाव नज़र आए तो अपने डॉक्टर से मिलें और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। दोस्तों, mpot b6 syrup के बारे में और किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।